Hi friends, TARGET JSSC में आप सभी का स्वागत है। और आज हम लोग देखने वाले हैं झारखंड में अंग्रेजों का आगमन संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है और आने वाले सीजीएल एग्जाम या फिर उत्पाद सिपाही कोई भी एग्जाम जो आने वाला है उसमें पूछा जा सकता है। तो पूरा वीडियो आपको देखना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, झारखंड में अंग्रेजों का आगमन सर्वप्रथम किस क्षेत्र में हुआ? पहला ऑप्शन हमारे पास है सिंहभूम, बी है पलामू, सी है हजारीबाग और डी है संथाल परगना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा आपका सिंहभूम क्षेत्र, ठीक है। सिंहभूम क्षेत्र में सत्रह सौ सड़सठ में, कब? सत्रह सौ सड़सठ, सत्रहवीं शताब्दी बताया जाता है आगमन का समय, ठीक है। तो इस समय क्या हुआ था, जगन्नाथ जगन्नाथ सिंह जो थे, ठीक है, इन्होंने अंग्रेजों का शरण लिया था और इसका योजना जो बना था, ठीक है, अंग्रेजों का झारखंड में योजना आने का बना था, वो बन गया था आपका सत्रह सौ पैंसठ में ही बन गया था, लेकिन आए कब थे तो सत्रह सौ सड़सठ आपको आंसर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, अंग्रेजों के सिंहभूम प्रवेश के समय यहाँ के प्रमुख राज्य थे। पहला ऑप्शन हमारे पास है ढाल राजाओं का धालभूम, दूसरा है सिंह राजाओं का पोरहाट, सी है हो लोगों का कोल्हान और डी है उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू का डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। मतलब ढाल राजाओं का ढालभूम था, सिंह राजाओं का पोरहाट था और हो लोगों का कोल्हान क्षेत्र था, ठीक है, राज था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, देख सकते हैं स्क्रीन पर, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फर्गुसन को सिंहभूम पर आक्रमण करने का काम किस वर्ष सौंपा गया था? पहला ऑप्शन हमारे पास है सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी, बी है सत्रह सौ छियासठ ईस्वी, सी है सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी और डी है सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी। तो इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं next question, question number four. Question number four क्या देख लेते हैं यहाँ पर, घाटशिला के महल पर अंग्रेजों का कब्जा कब हुआ? पहला ऑप्शन हमारे पास है पाँच जनवरी सत्रह सौ सड़सठ, बी है बाईस मार्च सत्रह सौ सड़सठ, सी है पच्चीस अप्रैल सत्रह सौ सड़सठ, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बाईस मार्च सत्रह सौ सड़सठ को धालभूम के राजा को जब हरा दिया गया तो इन्हीं के भतीजा जो थे, ठीक है, जगन्नाथ ढाल को यहाँ का राजा जो है बना दिया गया और इसको जो है सालाना जो है कर के रूप में पाँच हज़ार पाँच सौ रुपया देने की शर्त रखी गई थी, ठीक है। लेकिन ये भी ज़्यादा दिन तक अधीनता अंग्रेज़ों का स्वीकार नहीं कर पाए। पूरा स्टोरी इसको पढ़ना पड़ेगा आपको, तभी समझ में आएगा पूरा चीज़ इसके बारे में।
फाइव नंबर क्वेश्चन है, धालभूम के राजा को फर्गूसन की सेना द्वारा पराजित करने के बाद किसे धालभूम का राजा बनाया गया था? तो जैसा कि मैंने पीछे ही आपको इसका आंसर बता दिया, पहला ऑप्शन है हमारे पास धा जगन्नाथ ढाल, बी है नीमू ढाल, सी है सिंधु ढाल और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जगन्नाथ ढाल को, ठीक है। 22 मार्च सत्रह सौ सड़सठ को हराया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, 1820 ईस्वी में मेजर सफ रफसेज के कोल्हान क्षेत्र में प्रवेश के पश्चात किस नदी के तट पर हो जनजाति एवं अंग्रेजी सेना की लड़ाई हुई थी, जिसमें अंग्रेज क्या हुए थे? विजय हुए थे। पहला ऑप्शन हमारे पास है दामोदर नदी, बी है बराकर नदी, सी है स्वर्ण रेखा नदी और डी है दोरो नदी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिक्स का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका, दोरो नदी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, question number seven. Question number seven है, निम्न में से किस वर्ष हो लोगों ने आत्मसमर्पण किया और सीधा कंपनी को कर देने के लिए तैयार हुए, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं आत्मनिर्भर कर दिया, सिलेंडर कर दिया, उसके बाद कर देने के लिए भी तैयार हो गए। तो पहला ऑप्शन हमारे पास है अठारह सौ चौंतीस ईस्वी, बी है अठारह सौ सैंतीस ईस्वी, सी है अठारह सौ इकतालीस ईस्वी और डी है अठारह सौ अड़सठ ईस्वी। तो इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? सेवन का ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ सैंतीस ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight है, देख सकते हैं स्क्रीन पर, किस वर्ष कोल्हान क्षेत्र को एक नई प्रशासकीय इकाई बनाकर एक अंग्रेज अधिकारी के अधीन कर दिया गया? पहला ऑप्शन है अठारह सौ सैंतीस ईस्वी, बी है अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी, सी है अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी, डी है उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी। तो एट का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा अठारह सौ सैंतीस ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसमें हम आपको टोटल थर्टी क्वेश्चन बताएंगे, तीस क्वेश्चन बताएंगे और सारे इंपॉर्टेंट होंगे जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं अभी तक। ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्राप्त होने के कितने वर्षों के पश्चात कोल्हान क्षेत्र पर अंग्रेजों का आधिपत्य स्थापित हो सका है ना, कितने समय के बाद जो है अपने अंडर कर लिए। तो पहला ऑप्शन हमारे पास है ऑप्शन नंबर ए इक्यावन वर्ष, बी है बासठ वर्ष, सी है बहत्तर वर्ष और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाइन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बहत्तर वर्ष, ठीक है। बहत्तर वर्ष अंग्रेजों का आधिपत्य स्थापित हो पाया था, ठीक है।
अगला जो है क्वेश्चन नंबर टेन, पलामू पर अंग्रेजी आधिपत्य कब स्थापित हुआ? पहला ऑप्शन हमारे पास है ये सत्रह सौ सैंतीस से लेकर के अड़तीस ईस्वी तक, बी है सत्रह सौ इकहत्तर से बहत्तर तक, सी है सत्रह सौ इक्यासी बिरासी तक, डी है सत्रह सौ नवासी से लेकर नब्बे तक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टेन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। सत्रह सौ इकहत्तर बहत्तर में पलामू पर अंग्रेजी जो है आधिपत्य रहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्या है देख लेते हैं। सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में सतबरवा के निकट चेतमा की लड़ाई में किस चेरो राजा को पराजित कर उसके विरोधियों ने उसकी हत्या कर दी? पहला ऑप्शन हमारे पास है जय कृष्ण राय, बी है मेदिनी राय, सी है चित्रजीत राय और डी है जयनाथ सिंह। तो इलेवन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा जय कृष्ण राय। इनका जो है सत्रह सौ सत्तर में, ठीक है, सतबरवा के निकट चेतमा की लड़ाई में चेरो राजा को पराजित, है ना, यही थे, ठीक है। उसके बाद इनके विरोधियों ने इनकी हत्या कर दी थी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, ट्वेल्व। पहला है, देख सकते हैं क्वेश्चन क्या, इनमें से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। पहला ऑप्शन हमारे पास है सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में कैमैक ने पलामू किले पर अधिकार कर लिया, ठीक है। दूसरा क्या है, उस समय पलामू का चेरो राजा चित्रजीत राय थे। सी है चेरो राजा चित्रजीत राय और ठकुराई जगन्नाथ सिंह रामगढ़ भाग गए, और डी है उपयुक्त सभी। तो ये तीनों ऑप्शन जो दिए गए, ठीक है, तीनों सही है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर भी थर्टीन देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? इस तरह से क्वेश्चन में, इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं इसमें ऑप्शन ढूंढना काफ़ी मुश्किल होता है। तो पहला क्या ऑप्शन देख लेते हैं, सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में चेरो राजा के दीवान जयनाथ सिंह और थॉमस स्कॉट के बीच युद्ध हुआ, ठीक है, जिसमें अंग्रेजी सेना हार गई। सत्रह सौ बहत्तर में चेरो राजा के दीवान जयनाथ सिंह, जयनाथ सिंह और थॉमस स्कॉट के बीच युद्ध हुआ। बी क्या है, इस युद्ध में सर्जेंट पेलिविन मारा गया जबकि स्कॉट पैर में गोली लगने के कारण घायल हो गया। सी क्या है, रंका के किले पर अधिकार करते हुए जगन्नाथ सिंह मारा गया। डी क्या है, एक जुलाई सत्रह सौ इकहत्तर को पटना काउंसिल ने गोपाल राय को पलामू का राजा घोषित किया। तो इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसका राइट आंसर थर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए इसमें से केवल ऑप्शन नंबर सी ही जो है असत्य है, बाकी सारे आंसर जो है सत्य है, सही है। तो रंका के किले पर अधिकार करते हुए जगन्नाथ सिंह मारा गया, ये गलत है ऑप्शन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है। अंग्रेजों के छोटा नागपुर प्रवेश के समय यहाँ के राजा कौन था? पहला ऑप्शन है दुर्जन शाह, बी है एनी शाह, सी है दर्पणनाथ शाह और डी है रघुनाथ शाह। तो फोर्टीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दर्पणनाथ शाह। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, देख सकते हैं स्क्रीन पर, सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में दर्पनाथ शाह ने अंग्रेजों के साथ मित्रता कर ली। वह पटना काउंसिल को कितने रुपए सालाना कर देने की बात कही थी, तैयार हुआ था। तो पहला ऑप्शन हमारे पास है फिफ्टीन का बारह हज़ार रुपये, बी है छत्तीस हज़ार रुपये, सी है इकतालीस हज़ार रुपये और डी है इक्यावन हज़ार रुपये। तो फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? ये हो जाएगा बारह हज़ार रुपये, जबकि जगन्नाथ सिंह ने, ठीक है, जबकि याद रखिएगा जो जगन्नाथ ढाल था, ठीक है, जगन्नाथ ढाल, जगन्नाथ सिंह नहीं, जगन्नाथ ढाल था, उसको कहा गया था पाँच हज़ार पाँच सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ कर देने की बात अंग्रेज को। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्या है देखिए यहाँ पर, हजारीबाग क्षेत्र में अंग्रेजों, अंग्रेजी कंपनी को सर्वाधिक विरोध का सामना किस राज्य से करना पड़ा था? पहला है पंचेत, बी है रक्सेल, सी है चेरो और डी है रामगढ़। तो सोलह का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रामगढ़ में सबसे ज़्यादा कठिनाई हुई थी अंग्रेजी कंपनी को। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, हजारीबाग में अंग्रेजों का प्रवेश किसके नेतृत्व में हुआ था? पहला ऑप्शन है फर्गूसन, बी है कैमेक, सी है विल्किंसन और डी है कुक। तो सेवनटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? सेवनटीन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कैमेक के, ठीक है, नेतृत्व में हजारीबाग में अंग्रेजों का प्रवेश हुआ था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, क्या है देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से रामगढ़ का कौन सा राजा शुरू से अंत तक अंग्रेजी, अंग्रेजों का विरोध करता रहा? ठीक है, अंग्रेजी शासन, अंग्रेजों का जो शासन था उसके विरोध जो है हमेशा जो है विरोध करता रहा। पहला ऑप्शन हमारे पास है तेज सिंह, बी है हेमंत सिंह, सी है मुकुंद सिंह और डी है कामाख्या नारायण सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एटीन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मुकुंद सिंह। ठीक है, मुकुंद सिंह जो थे रामगढ़ के राजा थे, जिन्होंने शुरू से लेकर के अंतिम सांस तक अंग्रेजों का विरोध किया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, क्या देख लेते हैं, रामगढ़ राज्य के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पहला ऑप्शन है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में रामगढ़ राज्य पर चढ़ाई की गई, बी है मुकुट सिंह भागकर पंचेत चला गया, सी है तेज सिंह को रामगढ़ का राजा घोषित किया गया और डी है उपयुक्त सभी। तो उन्नीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। सारे ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्या है देख लेते हैं। किस वर्ष रामगढ़, पलामू और छोटा नागपुर खास को मिलाकर रामगढ़ जिले का गठन किया गया? पहला ऑप्शन हमारे पास है सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी पूर्व, बी है यहाँ पर, देखिए यहाँ पर थोड़ा ऑप्शन ऊपर नीचे है तो उसके लिए आप देख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये है सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी पूर्व, सी है सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व, बी है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी पूर्व और डी है सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी पूर्व। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस का आपका, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका सही आंसर, सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, क्या है? संथाल परगना में अंग्रेजों का आगमन निम्न में से किस युद्ध के पूर्व हुआ था? पहला ऑप्शन हमारे पास है प्लासी का युद्ध, बी है बक्सर का युद्ध, सी है चंदेरी का युद्ध और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बक्सर का युद्ध। ठीक है, आपको बताना कमेंट में बक्सर का युद्ध कब हुआ था और किनके किनके बीच में हुआ था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में GK जो होते हैं ना, इंडियन जो इंडिया GK होता है उसमें काफ़ी पूछा जाता है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सरायकेला राज की स्थापना किसने की थी? पहला ऑप्शन हमारे पास है अर्जुन सिंह, बी है भूखन सिंह, सी है विक्रम सिंह और डी है राम सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बाईस का आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विक्रम सिंह ने किया था सरायकेला राज की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है सरायकेला राज का मुख्यालय कहाँ था? पहला ऑप्शन है सरायकेला, बी है जमशेदपुर, सी है चाईबासा, डी है चक्रधरपुर। तो ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सरायकेला। सरायकेला राज्य का जो है, ठीक है, मुख्यालय सरायकेला को ही बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सरायकेला राज्य का अंग्रेजों के साथ संपर्क किस वर्ष हुआ? पहला ऑप्शन है हमारे पास सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में, बी है सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में, सी है सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में और डी है अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में। तो चौबीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में सरायकेला में अंग्रेज का संपर्क हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, विक्रम सिंह के द्वितीय पुत्र द्वारा स्थापित खरसावां राज्य का अंग्रेजों के साथ विधिवत संबंध किस वर्ष स्थापित हुआ? विक्रम सिंह का जो बेटा था ना, जिन्होंने स्थापित किया था, जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता चुके हैं इस ऑप्शन में, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर जो था, सरायकेला की स्थापना जो किए थे विक्रम सिंह, ठीक है, तो इन्हीं के दूसरा जो पुत्र था इसका जो है संबंध अंग्रेजों से किस वर्ष हुआ था, यही पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन हमारे पास सत्रह सौ तिरानवे, बी है अठारह सौ आठ, सी है अठारह सौ इकसठ, डी है उन्नीस सौ एक। तो पच्चीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, ईस्ट इंडिया कंपनी को झारखंड में प्रवेश करने में प्रायः कितने दशकों का समय लगा? कितने दशक लग गए थे ईस्ट इंडिया को झारखंड में प्रवेश करने में पूरा? तो पहला ऑप्शन है पाँच, बी है सात, सी है आठ और डी है दस। तो छब्बीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका सात, ठीक है, सात आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, राजमहल के उधवा नाला में मीर कासिम के साथ किसका युद्ध हुआ था? पहला ऑप्शन हमारे पास है अंग्रेजों का, बी है फ्रांसीसियों का, सी है मुगलों का और डी है इनमें से कोई नहीं। तो 27 का ऑप्शन नंबर ये जो है आपका अंग्रेजों का, ठीक है, राजमहल के उधवा नाला में मीर कासिम के साथ अंग्रेजों का युद्ध हुआ था। अगला है क्वेश्चन नंबर 28, सत्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में झारखंड में प्रशासन हेतु विहित योजना किसने प्रदान की? पहला है ऑप्शन विल्किंसन, बी है रॉबर्ट ब्राउन, सी है फर्गूसन और डी है कैमेक। तो 28 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रॉबर्ट ब्राउन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, झारखंड क्षेत्र में पहाड़ी असेंबली की स्थापना किसने की? पहला ऑप्शन हमारे पास है क्विकलैंड, क्लीवलैंड, बी है डॉल्टन, सी है कैमेक और डी है रॉबर्ट ब्राउन। तो 29 का, 29 का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा क्लीवलैंड आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, झारखंड क्षेत्र में पहला नागरिक प्रशासक कौन था? पहला ऑप्शन हमारे पास है ये विकिल्सन, बी है रॉबर्ट ब्राउन, सी है चैपमैन ह्यूटले और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चैपमैन या फिर हिट, है ना, ह्यूटले, दोनों में से कोई भी आपको ऑप्शन देखने को मिल सकता है, तो आपको यही आंसर देना है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें और आने वाले एग्जाम की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से करें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही अगर आपके पास कोई भी मित्र हैं जो अभी तक हमारे चैनल के बारे में नहीं जानते तो उनको शेयर करें ताकि उनको भी पूरी जानकारी मिले। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।